Hello friends, welcome to my channel. आज हम गले का डिज़ाइन बना रहे हैं। ये देखिए, ये मैंने यहाँ से ढाई इंच का मार्क किया और एक चार इंच का। यहाँ से साढ़े सात इंच पे वी गले का मार्क करूँगी मैं। और ये जो है बीच में हम इसका डिस्टेंस जो है डेढ़ इंच रखेंगे। डेढ़ इंच पर मार्क किया और ये जो निशान लगाएँगे हम बारह इंच पे वी गले का दूसरा निशान लगाएँगे। तो ये देखिए, ये निशान हमने लगा लिया है, यहाँ से चार इंच बनेगा ये। अब एक सर्कल काट लेंगे हम। सही शेप जो है, ये फेविकोल का बड़ा वाला बॉटल है, इसको रख के मैंने इस तरह से गोल गोल निशान लगाया। अब इसको कट कर लूँगी। तो ये देखिए, ये हमारा सर्कल बन गया है। अब इसको डबल करके हम इस गले पे मार्क करेंगे इस तरह से। नीचे से मार्क करना शुरू करेंगे ताकि सारे जो है हमारे cutwork के निशान सेम लगेंगे। तो इस तरह से हम ये cutwork बना लेंगे अपने गले पे। ये देखिए, निशान हमने लगा लिए हैं। अब हम यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे। ये साढ़े बारह लिया है मैंने बुकरम, तो ये हमने एक्स्ट्रा मार्क कर लिया है। अब ये जो हमने cutwork का निशान लगाया था उसको निशान के ऊपर ऊपर बिल्कुल फिनिशिंग के साथ कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम अच्छे से उसको कट कर लेंगे पूरा। तो ये हमारा जो है कट गया गला। अब ये एक्स्ट्रा जो हमने निशान लगाया था उसको भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये इस तरह से लगेगा। और ये जो हमने बीच में से निकाला था इसको भी ये वी गला जो है कट कर लेंगे हम। ये हम पैच करेंगे इस गले के बीच में, इसको हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लेंगे जब हम इस पे कपड़ा लगाएँगे तो। तो ये भी हमारा यूज़ हो जाएगा, एक्स्ट्रा काटने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो बड़ा वाला गला हमने काटा है उसको हम ये वाइट वाले कपड़े पे पेस्ट करेंगे और ये जो छोटा वाला है उसको ब्लू वाले कपड़े पे पेस्ट करेंगे, जो भी आप कंट्रास्ट बनाना चाहते हैं उस पे। तो ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा है साइड से वो मैंने कट कर दिया है पेस्ट करने के बाद इस तरह से।
ये जो है, इसको इस तरह से मैं कट कर लूँगी और सेम पीस इसके नीचे रख के ये इस तरह से तैयार होगा बाद में। तो चलिए अब बनाते हैं हम। ये जो साइड से कपड़ा है, इसको इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। जैसे जैसे हम गला बनाते हैं सूट का नॉर्मल तो इसको हम वैसे ही रेडी करेंगे। तो इसके सेंटर में हम एक कट लगा लेंगे। वैसे ही हम ये जो कुर्ते का हमने फ्रंट पार्ट लिया है, इस पर कट लगा लिया हमने सेंटर करके उसका तो हम इस तरह से इसका सेंटर कर लेंगे। अब इस गले को इसके सीधे साइड में रख के हम एक कच्ची सिलाई लगाएँगे, बिल्कुल सेंटर में। अब ये जो हमारे कट हैं, हमने जो सिलाई है बुकरम के ऊपर नहीं चढ़ाना है, बिल्कुल उसके साथ साथ सिलाई लगाएँगे हम। उसकी जड़ में, जिसको हम बोलते हैं, उसकी जड़ में हम सिलाई लगाएँगे। तो इस तरह से हम ये पूरी सिलाई फिनिशिंग के साथ लगा लेंगे। अगर आपने बुकरम के ऊपर सिलाई चढ़ा दी तो वहाँ पे आपकी फिनिशिंग नहीं आएगी और शेप ख़राब हो जाएगी गले की। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो अब ये जो हम एक्स्ट्रा कपड़ा है, वो हम काट देंगे। ये देखिए, इसमें हम कट लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे जो कढ़ाई आया हुआ था, वहाँ भी मैंने अच्छे से काट दिया है। तो इसके बीचों बीच हम इस तरह से कट लगा लेंगे। अब इसको हम गले को सीधा कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ये सीधा कर लिया है हमने। अब इसको हम प्रेस कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से दिखेगा। अब ये ब्लू जो पार्ट हमने लिया था, वैसे ही हमने उसके नीचे एक पार्ट ब्लू रख के उसको हम रेडी करेंगे।
ये गला बहुत सिंपल ही है, सिंपल बनता है, बट ये बनने के बाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए, इसका जो अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा है वो काट देंगे हम। तो हमने जो डेढ़ इंच का मार्जिन रखा था उस गले का, उससे बाहर बाहर हम एक्स्ट्रा रख लेंगे कपड़ा, फिर हम उसको कट करेंगे। ये हमने कट लगा लिए हैं यहाँ पे छोटे छोटे। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। इसको अच्छे से हम इस कपड़े को सीधा करके प्रेस कर लेंगे। अब हम वो जो गला हमने रेडी किया था उसके अंदर रख के जहाँ जहाँ से हमने काटा था वैसे ही हम सेट करके उसको, ये देखिए ये दिख रहा है बीच में से निशान, उसको मिलाते हुए हम यहाँ पे पिन लगा देंगे। तो ये मैंने पिन लगा दिए हैं। अब हम इसके बिल्कुल कोने कोने पे सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अगर आप पिन लगाएँगे तो आपका गला अच्छे से सेट हो जाएगा और हिलेगा नहीं। तो ये पिन मैं निकाल दूँगी अब। तो ये देखिए, अब हम एक यहाँ पे सिलाई लगाएँगे एक्स्ट्रा बाहर वाली साइड। आप चाहें तो तुरपाई भी कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए, हमारा गला बन के बिल्कुल रेडी है। आप इस तरह से अपनी मनपसंद का बटन लगा सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please like, comment and share the video. Subscribe my channel. Thank you.